ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। छायावादी युग के प्रमुख कवि श्री जयशंकर प्रसाद जी द्वारा रचित अमर काव्य कामायनी के Lajja Sarg से संबंधित विभिन्न पदों की व्याख्या की इस श्रृंखला में आज मैं और एक पद की व्याख्या करने जा रहा हूँ। इस पद में श्रद्धा अपनी मानसिक स्थिति का वर्णन कर रही है। <clears throat> निस्संबल होकर तिरती हूँ इस मानस की गहराई में, चाहती नहीं जागरण कभी सपने की सुधराई में। सबसे पहले कठिन शब्द देखेंगे। निस्संबल, बिना पाते के, यहाँ असहाय, मानस हृदय या मानसरोवर, सुधराई सुंदरता, अच्छा निर्माण। यहाँ देखिए श्रद्धा क्या कह रही है, मैं हृदय रूपी इस मानस सरोवर में असहाय ही तैर रही हूँ। इस सुंदर सपने के बीच में मैं कभी भी उसके टूटने की इच्छा नहीं करती। यहाँ इसका अर्थ यह है कि नदी या तालाब में बड़ा या कनस्तर का सहारा लेकर तैरते हैं, इससे डूबने का भय नहीं रहता, परंतु बिना सहारे के तैरने पर डूबने का भय रहता है। यहाँ श्रद्धा कहती है कि मैं मन की तीव्र इस प्रेम भावना में बिना किसी सहारे के गोता खा रही हूँ, मुझे कोई मार्ग दिखाने वाला नहीं है। इस प्रकार इस प्रेम पथ पर अपने आप चलने में पथभ्रष्ट होने <clears throat> या आगे विश्वासघात का संकट खड़ा होने से उस मार्ग से हट जाऊं, पर यह भी संभव नहीं है, क्योंकि इस समय प्रेममयी जीवन का जो सुहावना सपना देखा करती हूँ, मैं नहीं चाहती कि उसे देखती देखती मैं बीच में ही जाग जाऊं और मेरा वह सपना टूट जाए। देखिए, कवि का आशय यह है कि अब श्रद्धा लज्जा से कहती हैं कि मैं अपने हृदय की गहराई में असहाय होकर तैरती रहती हूँ, परंतु फिर भी यह नहीं चाहती कि मेरा सुंदरता से भरा हुआ स्वप्न कभी टूट जाए और मैं प्रेमवश के कारण प्राप्त की गई उत्तम दशा से जग जाऊं। इसकी विशेषताएं देखें। मानस शब्द के दो अर्थ होने से श्लेष अलंकार है। रूपकातिशयोक्ति और दृष्टांत अलंकार भी है। निस्संबल होकर तिरती हूँ इस मानस की गहराई में, चाहती नहीं जागरण कभी सपने की इस सुधराई में। बहुत बहुत धन्यवाद।